इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह प्रभाविक शेत्र में सूजन, लालिमा और खुजली से राहत देता है। फ्लू कोट स्किन लोशन केवल बाहरी उपयोग के लिए है और इसे आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार इस्तिमाल किया जाना चाहिए। दवा की एक पतली परत लगाने से पहले आपको प्रभाविक शेत्र को सामाने रूप से धोना और सुखाना चाहिए। अपनी आख, नाख या मूँ के किसी भी संपर्क से बचें। आकस्मिक संपर्क के मामले में इसे खूब पानी से धोलें। जब तक डॉक्टर द्वारा निर्देशित न किया जाए, तब तक उपचारित क्षेत्र को एरटाइड रेसिंग जैसे बैंडिज से धकने से बचें। दवा का उप्योग करने से आवेदन की जगह पर जलन, जलन, लालिमा और सूजन हो सकती है। ये अस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ चले जाते हैं। हाला कि अगर वे बने रहते हैं या खराब हो जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती महिलाओं के लिए दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।